चुनाव आयोग के सीलबंद लिफाफे वापस करने की मांग पर सुनवाई के दौरान मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि डाटा को स्कैन और डिजिटलकरण किया जा रहा है। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायरे का शीर्षक अदालत को सौंपे गए चुनावी बॉन्ड पर सीलबंद लिफाफे वापस करने की मांग की थी। याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई से पूछा था कि उन्हें इलेक्ट्रोल बॉन्ड के नंबर क्यों जारी नहीं किए, जिनसे दानदाता और राजनीतिक पार्टियों के बीच का लिंक पता चल सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने 18 मार्च तक एसबीआई से इस मामले पर जवाब मांगा है। चुनाव आयोग के सीलबंद लिफाफे वापस करने की मांग पर सुनवाई के दौरान मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि डाटा को स्कैन और डिजिटलकरण किया जा रहा है, इसमें एक दिन का समय लग सकता है। जैसे ही पूरा डाटा स्कैन हो जाएगा तो मूल डाटे को चुनाव आयोग को वापस कर दिया जाएगा। एसबीआई ने बॉन्ड नंबर जारी नहीं किए हैं। स्टेट बैंक को उनका खुलासा करना चाहिए। स्टेट बैंक को जारी जानकारी प्रकाशित करनी होगी। चीफ जस्टिस ने कहा था कि संविधान पीठ ने अपने आदेश को कहा था कि एसबीआई को चुनाव आयोग को इलेक्ट्रोल बॉन्ड की जानकारी देने साथ ही उन्हें कैश कराने वाले राजनीतिक दल की जानकारी, साथ ही चुनावी बॉन्ड खरीद की तारीख और चुनावी बॉन्ड खरीदने वाले यानी कि दानदाता और जानकारी देने वालों की भी जानकारी देनी थी और चुनावी बॉन्ड खरीद की तारीख और उन्हें कैश कराने वाली तारीख की भी जानकारी देनी है। लेकिन एसबीआई ने चुनावी बॉन्ड के यूनिक अल्फा न्यूमरिक नंबर्स की जानकारी नहीं दी। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को नोटिस जारी कर इस मामले में जवाब मांगा। एसबीआई को 18 मार्च तक अपना जवाब देना है। चुनावी बॉन्ड के खिलाफ याचिका दायरा करने वाले एडीआर के वकील प्रशांत भूषण ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर कहा कि अदालत ने एसबीआई द्वारा चुनाव आयोग से मांगी गई जानकारी का मुद्दा उठाया है। एसबीआई द्वारा दी गई जानकारी में अलग न्यूमेरिक नंबर जारी किए गए थे, जिसमें पता चलता है कि किसी व्यक्ति ने बॉन्ड खरीदे और वह बॉन्ड किसी राजनीतिक पार्टी ने कैश कराया। कोर्ट ने इस मामले में एसबीआई को नोटिस जारी कर मामले की सुनवाई को सोमवार को लिस्टेड कर दिया गया है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।